sujikahalwa बनाने के लिए हमें मेन चार इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। वन फोर्थ कप घी, हाफ कप सूजी, हाफ कप चीनी और दो कप हमें चाहिए पानी। पानी हमें नॉर्मल टेम्परेचर का लेना है। जितनी हमने सूजी लेनी है उसका आधा हमको लेना है घी और जितनी सूजी है उसका फोर टाइम्स हमको लेना है पानी और जितनी सूजी है उसी के बराबर हमको लेनी है इसमें चीनी। एक पैन ले लिया है, इसमें डाल दिया है वन फोर्थ कप घी और फिर डाल दिया है हाफ कप सूजी। फ्लेम को कर दिया है मीडियम। मीडियम फ्लेम पर इस सूजी को लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे। इसका कलर चेंज हो जाना चाहिए और इसमें से खुशबू भी अच्छी सी आ जानी चाहिए। ध्यान रहे मीडियम फ्लेम रखनी है और इस सूजी को हमको लगातार चलाना है। जब ये सूजी 50% भुन जाएगी तब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए नट्स। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कटे हुए बादाम और बस अब इस सूजी को लगातार चलाते हुए फिर से भून लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, हमारे जो नट्स हैं ना वो भी सूजी के साथ ही भुन जाएँगे। सूजी को मीडियम फ्लेम पर मैंने भून लिया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ दो कप पानी। तो पानी डालते वक्त आप चाहें तो गैस को बंद भी कर सकते हैं और पानी आप थोड़ा-थोड़ा करके डालें, क्योंकि सूजी में एक साथ पानी डालेंगे तो आपके ऊपर थोड़े से इसके बबल्स आने का डर रहेगा। तो पहले थोड़ा पानी डालें, फिर रुक जाएं और फिर चाहें तो आप बाद में पूरा पानी डाल सकते हैं। और उसके बाद आपको गैस को कर देना है हाई और हाई फ्लेम पर इस हलवे को लगातार चलाते हुए थिकन होने तक आपको इसको पकाना है। हलवे को हाई फ्लेम पर थिकन कर लिया है, फ्लेम को कर दिया है दोबारा से मीडियम। मीडियम फ्लेम पर इसमें मैंने डाल दिया हाफ कप चीनी। चीनी की क्वांटिटी आप चाहें तो थोड़ी अपने हिसाब से बढ़ा भी सकते हैं। और अब बस मीडियम फ्लेम पर इस चीनी को भी अच्छे से इसमें पका लेते हैं जब तक कि ये halwa अच्छा सा थिक नहीं हो जाता है। साथ में ही जाएगा थोड़ा सा इलायची पाउडर, साथ में ही मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ desiccated coconut. So guys, Mata Rani का प्रसाद बनके हो गया है तैयार। गैस को मैंने कर दिया है बंद। हलवे को मैंने मीडियम फ्लेम पर अच्छे से थिकन होने तक पका लिया था। और अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.